तो आपका target क्या हो, exam के preparation, ठीक है, तो ये चीज हो, और distraction से बचे, बहुत तरह के distraction आपके life में आ सकते हैं, तो उस चीज से आपको क्या करना है, बचना है, कोशिश करना है कि इसको minimum, चाहे वो friends के रूप में हो, या फिर जैसे भी हो, आपका hobby, ये सब, वो आपको extra time में करना ऐसा नहीं कि study hour में इस चीज को करें, और लंबे समय का कोई भी break ना ले, अगर आप बीच पढ़ते से में, बीच-बीच में दो-चार-पाल दिन का break ले लेते हैं, तो आप discontinue हो जाएंगे, और फिर अपने बढ़ाई continue करने के भी आपको एक दो दिन फिर से लग जाएगा ठीक है, continuity में दो चीज ध्यान रखना है कि आपके अंदर पैसेंस होना चाहिए कि हां मुझे करना आया, ठीक है, हर दिन उसी spirit के साथ उसी, जो उसके शाथ आपको पढ़ाई शुलू करनी है, अपनी, हर दिन वैसे ही जो maintain करना है, और वो आप अपने सुविदा के अनुसा Quality study, quality study का मतलब यह है, कि ऐसा नहीं है कि time pass कर रहे है, किताब ले लिए, सामने खुला हुआ पढ़ रहे है, और उतर दोस्तों से बात कर रहे है, वाट्स और फेस्बूक या वाट्यवर जो भी, यह destructive चीज है, यह सब कर रहे है, यह सब नहीं होना चाहिए, पढ़ रहे है, अगर आपने रोटीन बना लिया कि हम मुझे 6 गंटा पढ़ना या मुझे 10 गंटा पढ़ना, तो उस 10 गंटा को, वो effective आपका 10 गंटा होना चाहिए, ऐसा नहीं है, कि घड़ी की उसी चल रही है, और आप बस कुछ और कर रहे है, वो effective study award आपका होना चाहिए, करने कंश्या आपकी बड़ा ही खतम हो गई जड़ आप पर के उड़ गए तो उसके बाद आपको जो करना है रिफ्रेश होना वह कीजिए ठीक है उसके लिए सबसे बड़ी चीज क्या है क्वालिटी स्टडी आप कैसे करने के चली होता है क्या जब हम पढ़ने बैठते हैं तो यह टाइम क के साथ साथ डिक्रीज करते चला जाता है तो देख रहे हैं कि फीव आवर्स जो है हमारा गेन बहुत अच्छा जा रहा है हम बहुत अच्छा एचीब करें जो भी बढ़ने है वो ग्राफ कर पा रहा है अच्छल समझ पार है उसके बाद यहीं है कि आप लागातार ऐसा नह आपको 10-15 मिट का ब्रीक ओना चाही है जब आप ब्रेक लेंगे उसके ऐद आप क्या करेंगे रिफ्रेष हो जाएंगगा जब रिफ्रेष हो जाएंगे फिर पढ़ने बाइट हैंगे तो आपका फिर ग्राफ क्या होगा उपर के तरफ तरफ जाने लगेगा इस तरह से रिफ्रेश नहीं हो पायागा, आपके लिए ब्रेक नहीं रपायागा, वो तो continue हो गया, तो इसलिए इस चीज में आप चाहें तो अगर आपको गाना सुनके वो relax feel होता है, या meditation कम्यूटी बहुत तर आता है, आपको गो सुने दस मिट तक, योगा करें, ध्यान कर सकते हैं, स फिर पढ़ाई से था दूर हो जाएंगे, तो इसलिए लंबे ब्रेक ना ले, ठीक है, अपना पढ़ाई schedule में जो भी पढ़ा रहा है, उसको continue करें, ठीक है, तो वो quality study होगा, इसलिए आप देखेंगे कि बहुत आरे आपको friends होंगे, जो कभी देर पढ़ते हैं, लेकिन जो जैसे आपको क्या करना है, कि इसमें सबसे पहले एक आप करेंगे primary source को आपको पढ़ने का, ठीक है, एक बहुत सारे पढ़ने के लिए internet का यूगा गया है, तो इसलिए आप पढ़ने के लिए बहुत सारे resources आपके चालों तरफ अवलेबल है, तो आप कभी जीज से पढ़े कभी उससे पढ़े, ऐसे होच-पच अगर पढ़ेंगे तो फिर फाइनली आपका दिमाद ही कन्फूज हो जाएगा, और आप कुछ नहीं, कुछ नहीं यजीद करपाएंगे, तो resources बहुत सारे हैं, तो आपको क्या करना है, कोई एक resources को जो आपको base लेगे, उसके लिए पह आपका source limited है, उसके बाद क्या होगा, जब करने के बाद आपको लगेगा कि नहीं, कुछ तो gap हो रहा है, बीच में कुछ चूट रहा है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, secondary source हम use करेंगे, तीक है? अब यह जो मेरा secondary source होगा, यह जो मेरा होगा basically supplementary in nature होगा, supplementary का क्या कि जो कुछ छूट गया उसको यह supplement करेगा, यह जो जो topic आपने यह primary source से पढ़ा है, वो छूट रहा है, यह अच्छे से नहीं समझ पाए है, उस चीज को आपको basically यह secondary source से समझना है, ताकि आपका preparation क्या हो जाए, complete हो जाए, ठीक है? इस तरह से, ऐसा ना कि एक ही चीज को ज जितना से आपका काम से जाए, ठीक है, exam में PhD level का कोई questions नहीं होते हैं, basics levels होते हैं, उससे थोड़े उपर के होते हैं, तो बस वहां तक जाकि आपको, otherwise आपको वक्त बरवाद होंगे, तो इस चीज को आपको limit करना है, ठीक है, तो इसलिए आपका primary focus जो होगा, वो क्या होग इसलिए यहाँ पर क्या बोलेंगे, time management आपका हो जाएगा, ठीक है, time management हो जाएगा, अदरवाई क्या होगा, आपका time waste हो जाएगा, इसलिए आप इस तरह से time manage कर पाएँगा, दूसरी चीज क्या है, कि आपके पास जो सना है, उसको आप बार-बार primary source में focus करेंगे, या जो बार-बार पलटेंगे, तो exams में basically करके वैसे questions आ जाएगे, जो आप आख बंद करेंगे या फिर आप ध्यान देंगे तो वो page आपके सामने आ जाएगा, तो उससे आपको ध्यान में जाएगा, यह मैंने ऐसे लिखा था या यहाँ पर ऐसे लिखा वाथा, तो वहीं चीज ह है कि सब्दों को याद नहीं करता है, वो image को याद करता है, तो जब एक ही limited source होंगे आपके उसको multiple times लप पड़ेंगे, तो क्या होगा आपको दिमाद में image फॉर्म हो जाएगा, जिससे आपको बहुत हल्प मिलेगी हर चीज याद करने में, जो आपने पढ़ा है, ठीक है, इस तरह से आप exam में क्या करेंगे, बहतर और form करता है, दूसरी बात ये, कि आपका brain जो भी है, वो भी systematic way में, systematic pattern से हर चीज को store करता चला जाएगा, hotspot नहीं होगा, ठीक है, ये चीज, चॉलता चीज आपको क्या करना है, कि आपको अपना, ठीक है, अपना memory map बनाना है, ठी 70% अप gain कर जाएंगे, ये सब चीज आपको याद हो जाएंगे, जब आप बना रहे होंगे, उसी समय आपको 70% का चीज जो है, याद हो जाएगा, अब सब जगा नहीं, जहाँ जहाँ अप्लिकेबल हो, आप कहीं पे आपको लगे हैं, कि नहीं memory map के दूरू, मतलब में, memory map से मतलब हैं, क्या आप किसी चीज को चार्ट तरी के थूरू या फॉर्मूलाज हो सकते हैं, उसको आप चार्ट ये तरू एक दूसरे से इंटर लिंक्ट करके, या कवीता बना के इस तरह से आप कर सकते हैं, कि याद कर सकते हैं, तो ये memory हो गया, वहीं tricks हो गया, बहुत त मतलब आपका personal होगा, ऐसा नहीं कि किसी और से copy कर रहे हैं, ये ये उतना फाइदा आपको नहीं करेगा, ये आप अपने भासा में आपको Hindi, English, Hindi, English दोनों mix करके, भुजपूरी या आपके original language, सब mix करके भी बना सकते हैं, basically ये notes आपके लिए हैं, और आप ही को पढ़ना है, अब ऐसा नहीं कि बहुत लोग को देखा जाता है कि लाल पिला हरा, बुलू दस तरह के color यूज़ करके वो अराम अराम से लिखे जा रहे हैं, भाई basically ये आप ही को बढ़ना है, किसी और को ये publish नहीं होने आप paper में, तो ये आप ही को बढ़ना है, तो इसलिए इसमें अब डिटल नोट्स आप अपने notebook में भी बना सकते हैं, या अगर आपका primary source कोई book है, या फिर कोई notes है, मतलब coaching के notes है, या जो कुछ है, तो आप उसको भी detail notes के book में ले सकते हैं, उसमें आप margin में है, जो है, ऐसलिए से लिखा हुआ book, अगर book ही है, या फिर कुछ भी है, त अगर आप अलग से notebook में नहीं बनाना चाहते हैं, तो आप यहाप अपना comments लिख सकते हैं, पढ़ने के बाद समझ में, ताकि यह चीज़ बहुत important है, तीक है, आप अपना comments यह जो लिखे हैं, वसकि क्या समझें, आप इसे pencil से लिख सकते हैं, इस तरह से कर सकते हैं, या फि कर सकते हैं, तो यह detail notes, ताकि आप जब पढ़ें, तो आपको फिर इस चीज़ को दुबाराना, अगर आपने को notebook में मनाएं, तो फिर आपको अपना notes पलटनी की ज़दूरत नहीं हो, जब आप detail notes बना लेंगे, तो क्या होगा, कि यहीं आपका primary source हो जाएगा इसके बाद, और इसको क्या करना, आप other source से जब पढ़ेंगे, तो इसको क्या करना है, इसको supplement करते रहना है आपको, ठीक है, यह detail notes बनाना है, तो पहले यह detail notes आपको बनाना है, उसके बाद बाद पढ़ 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 रहे हैं, तो exam's purpose से यह revision purpose से क्या होगा, बाद के दिनों में revision के लि है, short notes बना सकते हैं, यहाँ पर short notes बनाने में आपका tricks और memory map ज्यादा help लोगा है, मतलब इसमें से जिस्ट आपको निकाल के यहाँ पर लिख लेना है, जैसे math का कोई notes बना है, तो आपने formula लिखा, formula based, 2-4 question को भी हो सकता है, आपने लिखा हो, जो लगे कि यह important है, इसमें tricks क फिल होता है, उसमें आपके बास इतना वक्त नहीं रहेगा, कि आप detail notes बनाना है, पहला detail notes बनाना है, पहला detail notes बनाना है, और बाद में इससे derive होगा क्या, आपका short notes, तो इस तरह से आपको क्या करना है, कि अपना खुद का notes बनाना है, यह notes कि कि किसी भी रूप में हो सकता ह आपको कुछ आड़ करना होगा तो आपको अले चिफ काने पढ़ेंगे यह चीजा कर सकते हैं तो आपके लिए सबसे इंपोर्टेंट है यह सबसे जरूरी है क्यों जरूरी है और रिवीजन कैसे रिवीजन करना तो यह रिवीजन जो होगा पिरियोडिक होगा ठीक है रिवीजन का मतलब जेनरी स्टूडुडिक क्या समयते हैं देख सब्सक्राइब आपको प्रॉंइख ईयाद रेगा वुटा रहींवाण थिर्श शोले है तो आपको यहाद करते नहीं है, वो आत्रोमेटिकली याद हो जाता है आपको, लेकिन वहीं है, आपके बुक्स में दिये फॉर्मूलेस हैं, या भूल जाते हैं, क्योंकि आप उसको बार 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 नहीं बढ़ते हैं, यहीं वजा है, एक चली, human memory जो है, वो काम कैसे करता है लेकिन इज्यां तो मेर महराथन है, यानि कि बहुत दिनबाल होने वाला है, तो क्या होगा, इसलिए हम को क्या करना है, इस चीज को temporary से permanent में सिंफ्ट करना जो कुछ भी हम पढ़ रहा है उसे क्या करना temporary memory से permanent memory में क्या करना सिंफ्ट करना राकि exam है इसमें से क्या होगा कि एस जबता रहें कि यह ऐसे यह दी जात रहेंगा तो यह चलता रहेगा जब तक हमारा परपस क्या हो रहा और यह नवह बहुत प्राइब तो अब रिवजन कैसे करना है अब सबसे पहला कुछ से करने हूं तो इसमें से क्या करना है आपको यह से यह पूसम चला हूं कि 20-30 मिनट जो है आपका ब्रेक में चला जाना ठीक है 20-30 मिनट क्या होगा ब्रेक में आपने ले लिया और क्या करना है कि पढ़ना बैसिकली इस 6 गंदा में आपको effectively पढ़ना आपको 5 गंटा ठीक है जैसे मैंने कोई topic उठागे आज पढ़ा ठीक है मैंने पढ़ लिया ब्रेक लिया अपना फिस दोबार topic को पढ़े complete कि जब भी यह topic complete हो जाए अगर वह दो गंटा में complete होता है तो जब भी complete हो जाए तो उस topic पर क्या करेंगे कि इसी के recording है अगर तिन गंटा में complete हो गया तो उसमें 15-20 में टाइम देंगे और उस 15-20 में एक बार सारे page पलटके एक बार देखेंगे कि आज मैंने यह चीज़ आज पढ़ा यह चीज़ ऐसे है यह चीज़ ऐसे इस तरह से करेंगे तो आपके brain में क्या होगी एक sequence जो है वह डाटा का sequence फॉर्म होगा ठीक है अपने क्या पढ़ा है ठीक है तो यह मेरा क्या हो गाटापिक वाइस कर लिए दूसरा क्या करेंगे डिली में कि सोने से पहले तीक है सोने से पहले क्या करेंगे कि आप ऐसे ही 10 मिन 3-2 टाइम आपको लेना है, रहार कुछ नहीं बैटना है। बस ऐसे ही बैटना है, अगर साल रहा है और उस 10 मिट में आपको सोचना है कि आत्में इने क्या क्या पढ़ा, कैसे पढ़ा। अच्छा यह topic मैंने cover कर लिया यह चीज होगा है तो यह 10 मिंट में आपको क्या करना है एक बार recap कर लेना है जो कुछ भी आज आज आपने पढ़ा ठीक है और दूसरी चीज क्या करना है कि कल की planning करना है ठीक है planning कल के लिए करना है कि कल मुझे कौन-कौन सी topic पढ़ना है ठीक ह क्या करना है ठीक है यह दूछी आपको करना है तो फिर्टे क्या होगा आपकाज forts गया पहला क्या करना है कि सुने से पहले आपको को रिकाब करना है कि आपने क्या बढ़ा है। दूसरा क्या है रिवीजन ने तो दूसरा रिवीजन हम करे maggag request रिवीक्ली ठीक है। आप देखी षीक्षर में आपको बता दूु कि सबसे जाळर इंप्रूरेटर कोई चीज है तो वो रिवीजन है। आप कमी पढ़़रायं तर उसे अच्छे से पढ़िए और इस तर से पढ़िए कि वह सुमेशा करिया, इसलिए आप हमेशा क्या क्या करें, कि मंदे पु सटर्डेडे ही पढ़ने का रूटीन बनाए इस टीवल आपका है, ठीक है? इस दिन ये टॉपिक किस दिन ये टॉपिक सब्सक्राइब करेंगे कि आप अपने अनुसार क्या करेंगे कि छो कुछ भी इस वीक में आपने पढ़ा है या तो आप उसे दीन में या फिस एवनिंग में ठीक है दोनों सिफ्ट में से किसी सिफ्ट में ठीक है क्योंकि एक सिफ्ट हम चाहेंगे कि क्या भी इंतान है आपको मन करते हो कि या अप भी मार पढ़ जाएं या पी हमसा फोकस मेंटें रहें कि कि यह मुझ्छ आइसा है जो भी आपने ये पढ़ा है वह आप करेंगे लेकिन अगर सामय आप जिसे मूवी देखना चाहते है तो आप उसे दी में कर लें पर रिवीजन जो है वह एकम से संडे को आपको कंप्लीट कर लेना है ठीक है उसके बाद रिवीजन के बाद जो भी आपका वक्त बच रहा है आपको नमस्ति करें ये करें संडे को पाहई करने की जरूँ तो इस तरह से करेंगे तो ये मेरा वीकली हो गया ठीक है वीक में क्या करना है कि एक दिन आपको रिजर्ब कर लेना रिवीजन के लिए वह एद्दम कंपल से अगर वीक में मान लिए किसी वजह से आपको कहीं आपको चले का हुआ होसु कर ले तो फिर आप इसको में ये करना ही खाला है ठीक है उजब कहती खयंगे कर दो जो से तीन दीन के लिए तो आumी के दो क्या क्या करना के अब गशसे कि रिजयना की में और में कुछ सब एक ख जाanka युकि आप उल्री वाइस कर चुके हैं दो बार ठीक है एक वीकली बेसिस पे और दूसरा क्या कि डेली बेसिस पे अल्री किया हुए है तो इसलिए आप आप ज्यादा वक्त नहीं लगेगा उसे देखने में तो आप उसे देख लें ठीक है जब भी आप वीक्ली जो है आप डेली जो रिवाइस कर रहें देली यो पढ़़त है उसके बाद आप वीक्ली पढ़़त है तो उसके बाद इते नी जो आपका पास वक्त है उसमें क्या करेंगे जहां पर आप कोई तो इस तरह से आप क्या होगा आपका monthly revision हो जाएगा इस चीज को कभी skip नहीं करना आपके पढ़ाई के दिन skip हो सकते हैं ठीक है अब हो सकता महिना में 15 ही पढ़ें पर revision आपका होना ही होना चाहिए ठीक है उसके बाद last revision हमाना क्या हो जाएगा कि अगर ज्यादा वक्त साल दो साल का बात आगा तब आपको बीच में भी आपको आपने अनुसार देख लेंगे कर लेंगे कर लेंगे या फिर अगर ज्यादा लंबा है तब कम लंबा है तो फिर चाहिए पहले जो होगा आपका before exam जो होगा final division हो जाएगा ठीक है उसके पहल होगा इससे में आपको क्या करना आपको two weeks minimum चाहिए ठीक है two weeks जो होगा minimum आपको चाहिए ठीक है revision करी यानिकि इससे हम से दो सब्धा पहले आपको पढ़ना जो होगा नया चीज पढ़ना छोड़ देना क्या करना इस तो सब्धा में आपको test series लगाने है ठीक है test series बहुत जरूरी है बहुत जरूरी है ठीक है यह इससे क्या होगा कि आपको एक तो पहला चीज कि आप जितने सारे competitive income है वह speed का game होगा ठीक है यह पहले सिर्फ accuracy का game हुआ अगरता था अब क्या कि आपको limited time में आपको best problem करना है तो क्या करना कि accuracy तो सही जरूरी है इस साथ में speed भी जरूरी है जब आप यह test release देंगे तो आपको क्या होगा speed होगा वह अच्छा होके जाए आपको लगेगा इसक्षम में limited time of कितना perform कर पा रहा हूं ठीक है दूसरा चीज क्या होगा कि जो कुछ भी gap बच बच गया है बहुत सारे questions या बहुत सारे patterns यह सब आपको पता चल ज देना चाहिए देना की कोशिश किया उसमें आपको लिए रिविजन के लिए और बाकी वह क्या करेंगे सब्सक्राइब अब कि द 허리가 तो से पाथिंटायगा साथ सब्सक्राइब नियुकुक्ष तक है ये लिगां सब्सक्राइब मैंनेको ये मैद व सरिक मेने दीक नाै अगर आawat गोकेस टाइम कम है तर दोविक अ को देना एक है इसमें लेकिन आप बहुत सिंसियर है पहले से भी तैयारी कर रहे है अगर आपका एक दो मुंगा पहले वजा है तो बहुत अच्छा उसमें क्या करेंगा आपके वो आपके बाब करेंगे असे पठरील निए पर देख लेंगे कि आपने जो कुछ भी पढ़ा तीक अभी ऐ है इस तरह से जब आप पढ़ेंगे तो आपको सफलता इदम से आत लगेगी ठीक है तो मैं आपको यहीं सला दूँगा कि आप इस टेक्निक को ज़रूर करें अपने पढ़ाई में कंटिनीव रहे हैं पैसे रखें डिस्ट्रेक्शन से बचें उसके बाद आप अपना मेमोरी अपना ट्रिक्स अपना देशी नोट्स जो है अपने भासा में बनाएं और सबसे ज़रूरी बात आप रिविजन करना बिल्कुल ना पूरी ठीक है दोस्तों तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें आप अपना फीडबैक देने के लिए अग अपने दोस्तों को इस वीडियो को सेर करें प्रेस्बुक वार्ट सबसारे सोचे ज़रूरी नोगा इस वीडियो को सेर करें ताकि उन्हें